Hello everyone, welcome back to my channel. आप लोग सब कैसे हैं? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे और कोरोना से बचकर मास्क और सैनिटाइज़र यूज़ करके खुद को स्वस्थ रखे हुए होंगे और बहुत अच्छा ब्रेकफास्ट भी कर लिया होगा संडे के दिन। तो चलिए आज आप लोगों के साथ अपने flower garden की अपडेट शेयर कर देती हूँ कि मेरे flower garden में अभी कौन-कौन से फ्लावर्स खिले हुए हैं और बहुत ज़्यादा अभी विंटर का इफ़ेक्ट है। और ये जो है गजानिया, ये तेज़ धूप में रखे हुए हैं और बहुत अच्छे खिले हुए हैं और इनका जो कलर है वो बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। आप देख सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर में है ये। तो ये सारे कलर्स जो है वो बहुत ही ब्राइट और बहुत ही अच्छे लगते हैं और जब इनके जो सनलाइट मिल जाती है प्रॉपर तो ये और भी अच्छे खिल जाते हैं। और गजानिया में ये जो कलर है ये बहुत प्यारे लगते हैं और भी बहुत सारी वैरायटी है इनकी कलर की। ये आप देख सकते हैं क्रिसेंथेमम, क्रिसेंथेमम में भी अभी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है और ये भी विंटर में गार्डन में जो है बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। और क्रिसेंथेमम का जो प्लांट है इसके बिना गार्डन अधूरा होता है। और ये आप देख सकते हैं लेंटाना, लेंटाना में भी फ्लावरिंग हो रही है। और रोज़ फ्लावर्स, गुलाब के जो फ्लावर है, बोगनवेलिया के जो फूल है, कुछ बोगनवेलिया के भी अभी फ्लावरिंग हो रही है कुछ कुछ। और ये आप देख सकते हैं पेटूनिया, पेटूनिया का जो ये कलर है ये बहुत सुंदर लगता है और जब ये पूरा टब भर जाएगा इन फूलों से तब और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। अभी उसमें टाइम लगेगा, अभी तो दो फ्लावर ही आ रहे हैं। ये आप देख सकते हैं स्टार पेटूनिया और ये मैरीगोल्ड और ये वाइट पेटूनिया है, सफ़ेद जो पेटूनिया कलर आता है ये भी बहुत अच्छा अभी फ्लावरिंग पर है। और ये जो सारे फ्लावर्स हैं एक साथ बहुत सुंदर लगते हैं। ये स्टार पेटूनिया और सुबह सुबह ये सब बहुत अच्छे खिले हुए रहते हैं। ये बिगोनिया में भी अभी फ्लावरिंग हो रही है, ये मैंने इसे रिपोर्ट किया था और बहुत अच्छी सी ये भी अभी फ्लावरिंग कर रहा है। और ये है स्टार पेटूनिया और ये रेड पेटूनिया और ये है पर्पल पेटूनिया। पर्पल जो पेटूनिया है वो भी बहुत सुंदर लगता है। ये पर्पल स्टार पेटूनिया है और ये भी जो बहुत अच्छा सा फुल हो जाएगा, खिलना पूरा खिल जाएगा तो बहुत सुंदर लगेगा। अभी यहाँ पे ज़्यादा फ्लावर जो है वो ग्रो नहीं कर पा रहे क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पे सर्दी है इस, इस वजह से। और ये है मैरीगोल्ड और ये वो प्लांट है रेननकुलस के और इन्हें मैंने रिपोर्ट कर दिया है और ये बहुत अच्छे अभी और ये पेंजी है, पेंजी को मैंने हैंगिंग्स में लगा दिया है। और ये है कैलेंकोई। कैलेंकोई के फ्लावर भी एक महीने से ज़्यादा ऊपर हो गया है और ये भी खिले हुए हैं सब। और ये पॉइंसेटिया पॉइंसेटिया में भी अभी बहुत अच्छी पत्तियाँ आ रही हैं। और ये आप देख सकते हैं ऑरेंज कलर का कैलेंकोई है और ये येलो कलर का एक ही गमले में लगा रखा है। अभी ये जैसे जैसे ग्रो होंगे वैसे वैसे इनमें फ्लावरिंग होती रहेगी। और ये पिंक और ये है विनका, ये सारी विनका विनका के बिना गार्डन बिल्कुल अधूरा है। और ये पर्पल जो पिटूनिया है, अभी आप देख सकते हैं बादलों जैसा मौसम हो रहा है मतलब पूरे बादल बादल हो रहे हैं। तो उस वजह से सारे जो पिटूनिया हैं कुछ कुछ खिल जाते हैं और कुछ को टाइम लगता है खिलने में। तो धूप थोड़ी कम ही आती है, कभी आती है कभी छिप जाती है। और ये रोज़ फ्लावर, ये रेड पेटूनिया, ये सब हैंगिंग में लगे हुए हैं। और हैंगिंग में भी बहुत सुंदर लगता है पेटूनिया जो है। और पेटूनिया के जो कलर्स होते हैं वो बहुत ही सुंदर आते हैं। ये आप देख सकते हैं ये जो कलर है ये भी बहुत सुंदर है। अभी इसमें जो फ्लावरिंग तो हो रही है और जो डेड हेडिंग की है इसलिए उसमें कम है। ये है विनका देसी और ये पेंटास। पेंटास में भी इस वाले पेंटास में बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और एक और जो पेंटास है वो क्या है कि उसको विंटर का शौक लग गया है थोड़ा, इस वाले पेंटास को बचा के बचा लिया है। और दूसरा जो पेंटास है उसको थोड़ा विंटर का शौक है इसलिए वो फ्लावरिंग नहीं कर रहा है। ये वाला जो पेंटास है बहुत अच्छी फ्लावरिंग कर रहा है। और ये आप देख सकते हैं ये प्राइम रोज़ की जो फ्लावर्स है बहुत ही सुंदर लगता है ये कलर। और इसे मैंने रिपोर्ट कर लिया था और नर्सरी से लाने के बाद, और इसे जो है शेडेड एरिया में ही रखा है क्योंकि ये शेडेड एरिया का प्लांट है। बस इसको थोड़ी बहुत ब्राइट लाइट मिल जाए काफ़ी है इसके लिए। और ये बहुत अच्छे अभी फ्लावरिंग कर रहा है। और ये देख सकते हैं आप जरेनियम, जरेनियम में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है अभी। इसके कुछ फ्लावर्स तो बिखर चुके हैं। और एक और ये जो जरेनियम है इसमें अभी फ्लावरिंग नहीं आई है, स्टॉक भी नहीं निकला है। तो अब देखते हैं इसमें कौन से कलर के फ्लावर निकलते हैं। अभी ये पत्तियाँ ही बढ़ा रहा है।
और ये सक्यूलेंट प्लांट है एक। और ये जो है वो सिनन एरिया है, अभी ये भी ग्रो हो रहा है। इसमें फ्लावरिंग में अभी टाइम लगेगा। और ये है कॉलियस। कॉलियस के जो ये नए पत्ते आ रहे हैं, ये मुझे बहुत ब्यूटीफुल कलर लग रहा है इनका। और बहुत ही सुंदर सा एक नेचुरल जो एक आर्ट होती है, वो इन पत्तों में आप देख सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है। ये जो कॉलियस है। और ये कलर मुझे मतलब जो इसका जो डिज़ाइन है बहुत अच्छा लगा। और ये भी जो फ्लावर्स है छोटे छोटे ये भी अच्छे हैं। अभी ये भी खिले हुए हैं। और ये कॉस्मोस का फ्लावर है, येलो कॉस्मोस का भी मैंने प्लांट छोटा सा एक ला के लगाया था, उसमें भी येलो कलर के अभी फ्लावर आ रहे हैं। इसमें डाली के साथ ही फ्लावर निकलते रहते हैं, इतनी सारी फ्लावरिंग करता है ये। और ये है डेज़ी डेज़ी को भी मैंने रिपोर्ट किया था और दो प्लांट्स मैंने एक ही इस टब में लगा दिए हैं। अब क्योंकि ये जो डेज़ी है वो पूरी जो जगह होती है उसको कवर कर लेता है, पूरे गमले को कवर कर लेता है और बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है, इसलिए मैंने इसे इतना स्पेस दिया है ताकि ये अच्छे से फ्लावरिंग करें। और इसके फ्लावर भी बहुत अच्छे होते हैं। ये एस्टर का फ्लावर था और ये है कैलेंडुला। कैलेंडुला में भी अभी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। इसमें थोड़ी सी वो जो काले कीड़ों की प्रॉब्लम होती है विंटर्स में, तो वो भी हो गई थी, तो मैंने इसमें नीम ऑयल छिड़क दिया, उससे बिल्कुल क्लियर हो गई है। और ये है सारी विनका, ये सारी हाइब्रिड विनका है और इनका जो कलर है वो बहुत ही खूबसूरत लगता है। और ये लाल विनका, पिंक विनका, ये सारी विनका है। और कुछ बीच बीच में आप देख सकते हैं ये सारे मैरीगोल्ड के मैंने जो सीडलिंग की थी, सीड से सारे ग्रो किए थे, वो सारे प्लांट्स अभी मैंने रिपोर्ट कर लिए हैं। वो मैं आपके साथ फिर कभी और शेयर करूँगी कि मैंने और कौन-कौन से प्लांट्स रिपोर्ट किए हैं। तो ये सारी आज आप विनका देख लीजिए। बहुत सारे मैंने सीड से भी ग्रो किए हैं प्लांट्स, पर वो अब जब तक बड़े नहीं हो तब तक वेट ही करना पड़ेगा। ये आप देख सकते हैं वाइट विनका, वाइट विनका में जो ये जो शेड है ये हाइब्रिड में ये बहुत सुंदर लगता है। ये आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करिए क्योंकि विनका जो है वो बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। अभी मैंने छोटे छोटे प्लांट्स लाकर ऐड किए थे, अभी ये धीरे धीरे ग्रो हो रहे हैं। ये आप देख सकते हैं वर्बीना, वर्बीना में लास्ट टाइम फ्लावरिंग हो चुकी है, अभी इसमें और बर्ड्स आ रही है। ये मैंने फ्लॉक्स के सीड्स लगाए थे, ये भी मैं आपके साथ किसी दिन शेयर करूँगी। और ये बहुत अच्छे अभी ग्रो हो रहे हैं। ये वर्बीना में अभी फ्लावरिंग के लिए बर्ड्स आ रही है, तो ये भी अब बर्ड्स आएगी इसमें भी।
और ये डायंथस जो है वो कुछ में फ्लावरिंग हो रही है, कुछ में नहीं हो रही है, तो कुछ में बर्ड्स बन रही है। ये आप देख सकते हैं एक फ्लावर प्लांट है। ये मैं नर्सरी पे मुझे अच्छा लगा था, मैं ले तो आई थी, लेकिन मुझे इसका नाम नहीं पता है। अगर आपको पता हो नाम इसका तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि इसमें छोटी छोटी कलियां बन रही है, अब इसमें फ्लावरिंग होगी। और ये आप देख सकते हैं डॉग फ्लावर्स में अभी बर्ड्स बन रही हैं। ये भी एक फ्लावरिंग प्लांट है, येलो कलर के फ्लावर आते हैं इसमें। और अगर आपको आज की ये वीडियो जो है सारे फ्लावर्स अपडेट पर अच्छी लगी हो कि कौन-कौन से मेरे गार्डन में फ्लावर्स अभी हो रहे हैं, तो इस वीडियो को like share ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और जो भी नए सब्सक्राइबर्स हैं, व्यूअर्स हैं, वो बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो नई अपडेट है मेरे चैनल की वो आपको मिलती रहे। और ऐसे ही आप मुझसे जुड़े रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मेरी वीडियो को शेयर करें, like करें और कमेंट करके भी बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। Thank you.